ओम प्रमात्मने नमाँ तेईसमे अध्याय में सिसुमार चक्र का वर्नुम तो सिसुगदेव जी कहते हैं कि राजन सबतर रिशियों से तेरे लाख योजन ऊपर धृब लोक है इसे भगवान विश्णु का परमपत कहते हैं यहां उद्दानपाद के पुत्र परम भववत भ प्रद्रिक्षना करते रहते हैं अब भी कलप परियंत रहने वाले लोग इन्हीं के आधार इस्तित हैं इनका इस लोग का प्रभाव हम पहले चौथे इसकंद में वर्नन कर चुके हैं सजा जागते रहने वाले अव्यक्त गती भगवान काल के द्वारा जो ग्रहनक चत्रा जोतिर गण निरंतर गुमाए जाते हैं भगवान ने धृब लोग को ही उन सब के आधार इस्तंबर रूप से नियुक्त किया है अतह यह एकी स्थान में रहकर सदा प्रकासित होता है जिस प्रकार दाएं चलाने से के समय अनाज को खूंदने वाले पसू छोटी वड़ी और मद्यम रस्ती में बंद कर करम से निकट दूर और मद्यमें रहकर खंबे के चारों और मंडल बांध कर गुमते रहते हैं उसी प्रकार सारे नक्षतर और ग्रहगन बाहर भीतर के करम से इस काल चक्र में नियुक्त होकर दुर्व लोग का ही आस्रे लेकर वायू की प्रेणा से कलब के अंध तक गुमते रहते हैं जिस प्रकार मेग और बाज आदी पक्षी अपने करमों की साहता से वायू के अधिन रहकर आकास में उरते रहते हैं उसी प्रकार वोई जोतर गण भी प्रकृति और पुरुष के संयोग बस अपने अपने करमों के अंसार चक्र कारते रहते हैं प्रत्वी पर नहीं गिरते कोई कोई प्रसुभवान की योगमाया के आधार पर इस्थित इस जोतिस चक्र का सिसुमार सूस के रूप में वर्णन करते हैं यह सिसुमार कुंडली मारे हुए हैं और इनका मुख नीचे की ओर है इसकी पूछ के सिरे पर द्रविस्थित है पूछ के मद्यभाग में प्रजापती, अगनी, इंद्र और धर्म हैं पूछ की जड़ में धाता और विधाता हैं इसके कटी प्रदेश में सत्रसी हैं यह सिसुमार दाहिनी और को सिकुड कर कुंडली मारे हुए हैं ऐसी इस्तिति में अवजित से लेकर पुनरवसु परियंद जो उत्तरा आइन के चोधे नक्षत्र हैं वे उसके दाहिने भाग में हैं और पुस्य से लेकर उत्रा साड़ा परियंद जो दक्षणायन के चौधे नक्षत्र हैं वे बायभाग में हैं लोक में भी जब सिसुमार कुंडला कार होता है तब उसके दोनों और के अंगों की संख्या समान रहती है उसी प्रकार यहां नक्षत्र संख्या में भी समानता है इसकी पीट में अजिवीथी, मूल, पूर्वा साड़ा उत्रा साड़ा नाम के तीन नक्षत्रों का समू है और उदर में आकास गंगा राजन इसके दाहने और बाएं कटी तटों में पुनर्वसू और पुस्रनक छत्र है पीछे के दाहने और बाएं चर्णों में आद्रा और आसले सानक छत्र है तथा दाहने और बाएं अथ्रों में करमसाः अविजित और उत्रा साड़ा है इसी प्रकार दाहने और बाएं सबसेमें नेत्रों में सरवन और पुर भास दाहिने और भाय consistent और मूर नक्छत्र इत्रे मध्ण सर्करम के आठनक्छत्र बाईंभी और्वरीत करम से म्रग सरृ रत्राहिन की आठनक्छत्र भास दाहिनीत। में सत्विषा और जेस्टा ये दो नक्षत्र कर्मस है दायन और बाय कंदों की जगे हैं इसकी ऊपर की थूतनी में अगस्त नीचे की ठोड़ी में नक्षत्र रूप यम मुखो में मंगल लिंग प्रदेश में सनी कुमद में ब्रिस्वति छाती में सूर्य हिर्दय में नारा समस्त अंगों में केतू रोमों में संपूंग तारागन इस्थित है राजन ये भगवान विष्णू का सर्वद्रेव मेर स्वरूप है इसका नित्य प्रति सायमकाल के समय पवित्र और मौन होकर दसन करते हुए चिंतन करना चाहिए तथा इस मंत्र का जब करते हुए भव आत्मा का हम नमस्कार पूर्वक द्यान करते हैं ग्रह नक्षत्र और ताराओं के रूप में भगवान का आध्य देविक रूप प्रकासित हो रहा है वो तीनों समय उप्रियुक्त मंत्र का जब करने वाले पुर्ष्रों के पाप निस्थ कर देता है जो पुर्ष्र प्रात यहां तेज माप्ध्यास माप्त होता है चैनल को सब्सक्राइब करें वेल आइकेन गंटी को दबाएं और कमेंट में राधे सिरी किसना लेकें जाए स्री किसना